खादी के छेत्र में पूरा उत्तर प्रदेश एक बेतर प्लेट फारम के तरह बढ़ता जा रहा है अब लोग खादी को पसंद कर रहे हैं चायो कुर्ता हो या सड या फिर पैजामा या गमच्छा या फिर रुमाल या टोपी खरिदारी जमकर हो रही है हम बलिया में है चित् गादी आश्रम से अटैश है यह और हर साल दो अक्टूबर के दिन एक बड़ा आयोजन होता है उस आयोजन में विविन राजनेतिक दलो के नेता खास तोर पे गाधी वादी से जुड़े लोग यहां आते हैं और इसका एकर में शफल भागेदारी निभाते हैं आई हम बा में बातकी है उसके बात ग्रामद्योग में चौनपरास है सबून है और अकर उसके नहीं कि पसंद कर रहा है खाने में क्या पशंद लोगों का खाने में आशे लोग चने का सत्वी जह और बेशन जा रहा है चौनप्रास जा रहा है जलाने के लिए बथती है और उसके बाद जामून का सिर्का है आउले का रस है सब्सक्राइब करते हैं उसके अलावा तो बहुत मतलब बच जा रही है तोपी बच जा रही है तो चला है कुर्टा पैजामा ब्यातर चला सद्री चल रही है संस्था के तरफ से 10% मिला लेकिन सरकार की तरफ से नहीं कि मार्श तक था मनलब सरकार का लेकिन इधर नहीं है इधर 10% संसा दिये कि लगन चल ला है कुछ दिया जाए ताकि लगन के देखते हुए ग्राकों को 10% आप छूट दे रहे हैं 10% छूट के साथ गादी आश्रम में आप आईए और कपड़ों का रेंज ले जाएए बहतर कपड़े हैं हर तरीके के कपड़े हैं बहतर हैं अच्छे हैं अच्छे क्वालिटी के हैं लोग पशंद कर रहे हैं और हम फिर आप से कहेंगे कि चित्तु पांडे चौरा के पास से रेलवे क्राशिंग के बगल में गादी आश्रम में आप आईए और खादी का लाब उठाइए फिर हम आप से जुड़ेंगे अब तक के लिए बस इतना ही देखते रहे यूपी आज कल बली आज कल मैं रोशन जैस्वाल इस्ट में हाँ हूं नमस्कार